दोस्तों, धार्मिक शास्त्रों और पुराणों के अनुसार इस सृष्टि में चार युग होते हैं, सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग और कलयुग। दोस्तों, तीन युग बीत चुके हैं और अभी जो चल रहा है वो कलयुग है। दोस्तों, हर एक युग के अंत में भगवान ने किसी ना किसी रूप में अवतार जरूर लिया है और पृथ्वी लोक पर मानव जाति का कल्याण जरूर किया है। दोस्तों, सतयुग में भगवान नरसिंह वारा वामन के रूप में और त्रेता युग में भगवान राम के रूप में और द्वापर युग में भगवान कृष्ण के रूप में अवतरित होकर मानव जात के उद्धार के लिए पृथ्वी लोक से समस्त पापियों एवं असुरों का विनाश कर पुनः धर्म की स्थापना कर मानव जात को धर्म की राह पर चलने के ज्ञान दिए थे। दोस्तों, हर युग में भगवान किसी न किसी रूप में अवतरित होते हैं। ठीक उसी प्रकार कलयुग के अंत में भी भगवान का अवतरित होने का पुराणों और शास्त्रों में वर्णन मिलता है। लेकिन इससे पहले कलयुग के बारे में जान लेते हैं कि कलयुग को कैसा युग कहा गया है। पुराणों एवं धर्म ग्रंथों के अनुसार कलयुग को कैसा बताया गया है, आइए जान लेते हैं इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस महत्वपूर्ण जानकारी को दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए। दोस्तों, द्वापर युग के अंत में जब पांडव महाभारत का युद्ध जीतने के बाद एक दिन उनके मन में आने वाले युग कलयुग के बारे में जानने की इच्छा हुई कि आने वाले कलयुग में मानव कैसा होगा, उसका आचरण और व्यवहार किस प्रकार होगा। दोस्तों, तब वे सभी पांडव एक दिन भगवान श्री कृष्ण के पास पहुंचे और बोले, हे प्रभु, द्वापर का अंत चल रहा है और इसके बाद कलयुग आने वाला है और हमारे मन में आने वाले कलयुग के बारे में जानने की इच्छा हो रही है। हम सब पे कृपा करके बताएं कि आने वाला युग मानव जात के लिए कैसा रहेगा और इस युग में मानवों का आचरण कैसा होगा।
दोस्तों, तब भगवान श्री कृष्ण ने पांचों पांडवों को अलग अलग दिशाओं में जाने को कहा। तब श्री कृष्ण की बात सुनकर पांचों पांडवों अलग अलग दिशा में भ्रमण करने के लिए चले गए। उन पांचों पांडवों ने क्या देखा, श्री कृष्ण को क्या बताया, आइए जानते हैं। दोस्तों, सबसे पहले युधिष्ठिर जिस दिशा में गए थे तो उन्होंने देखा कि दो सूंड वाला हाथी, तो उनके मन में ये ख्याल आ कि ये कैसे संभव हो सकता है। वो फिर से वापस आते हैं और श्री कृष्ण को ये बात बताते हैं। तब श्री कृष्ण ने इसका मतलब बताया कि कलयुग में ऐसे व्यक्ति शासन करेंगे जो बोलेंगे कुछ और और करेंगे कुछ और। ऐसे व्यक्ति हर प्रजा का शोषण करेंगे, जैसे कि आजकल के नेता। दोस्तों, उसके बाद अर्जुन ने जिस दिशा में भ्रमण करने गया था तो उसने देखा एक पक्षी जिसकी पंखों पर वेदों की लिखावट थी और वो पक्षी मरा हुआ जानवर का मांस खा रहा था। ये देखकर अर्जुन दंग रह गया और ये बात श्री कृष्ण को उसने बताई। तब श्री कृष्ण ने इसका उत्तर देते हुए कहा, हे पार्थ, कलयुग में ऐसे लोग होंगे जो ज्ञानी कहलाएंगे और वो अधिक शिक्षित भी होंगे। उसे सब चीजों का ज्ञान होगा, लेकिन उसका आचरण दुष्टों का होगा। दोस्तों, भीम जिस दिशा में गया था तो उसने देखा कि एक गाय अपने बछड़े को चाट रही है और वो गाय अपने बछड़े को इतना चाट रही थी कि चाटते चाटते उस बछड़े का खून निकल आ रहा था। दोस्तों, तब ये बात श्री कृष्ण को बताई तो श्री कृष्ण ने उसका उत्तर देते हुए कहा, कलयुग में माता पिता अपने संतानों के लिए इतने आसक्त हो जाएंगे कि उनकी संतान का विकास ही रुक जाएगा और अपने संतानों को परिवार की मोह माया और जाल में बांध कर रखने लग जाएगा, जिससे उसके संतानों को किसी भी चीज में सफलता नहीं मिल पाएगी। दोस्तों, सहदेव जिस दिशा में गया था तो उसने भ्रमण करते करते एक गांव में पहुंचा। उसने उस गांव में बहुत से कुओं को देखा जिसमें सभी कुओं में पानी था, लेकिन गांव के बीच में एक कुआं ऐसा भी था जिसमें पानी नहीं था। तो उसने ये बात श्री कृष्ण को बताई। तब भगवान श्री कृष्ण ने इसका उत्तर देते हुए कहा कि कलयुग में ऐसे लोग होंगे जो उत्सव समारोह जैसी चीजों पर अधिक धन खर्च करेंगे। यहाँ तक कि लोग अपने शौक के लिए मदिरा, मांस इत्यादि सेवन करने के लिए लोग अधिक से अधिक धन व्यर्थ कर देंगे, परंतु यदि कोई असहाय, जरूरतमंद दान पुण्य इत्यादि कर्मों में मदद करने और अपना धन देने में कहेगा तो वो संकोच करेंगे। दोस्तों, नुकुल जिस दिशा में भ्रमण करने गया था तो उस दिशा में एक जंगल था। उसने जंगल में एक बहुत बड़ी चट्टान देखी जो तेजी से सभी पेड़ पौधों को रौंदते हुए ढलान की तरफ आ रही थी और वो चट्टान आते आते एक छोटे से पेड़ में टकराकर रुक जाती है। तो वो देखकर हैरान हो गया और ये बात श्री कृष्ण को बताई। तब श्री कृष्ण ने इसका उत्तर देते हुए बताया कि कलयुग में इंसानों की बुद्धि छीन हो जाएगी और मनुष्य का पतन हो जाएगा, और यह पतन इतना तेजी से होगा कि धन या सत्ता के वृक्ष इसे रोकने में सक्षम नहीं हो पाएंगे। लेकिन हरि नाम के एक छोटे से पौधे से यह पतन रुक जाएगा। हरि नाम लेने या कीर्तन करने से मनुष्य की बुद्धि प्रबल हो जाएगी और वो सत्य और असत्य का निर्णय लेने में उसे सहायता करेगी और वो अपने जीवन के लक्ष्य को पा सकेगा। तो दोस्तों, आज का वीडियो इतना ही। मैं मिलता हूं अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए good bye and thanks for watching my video.